आज मैं आपको बिहार के मधुबनी जिला की कुछ खास बातों के बारे में आपके साथ जानकारी साझा करेंगे, जो शायद आप नहीं जानते होंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। वीडियो शुरू करने से पहले करूँगा आप लोगों से रिक्वेस्ट की अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मधुबनी जिला, यह जिला भारत के बिहार राज्य में स्थित है, जो बिहार के मिथिला इलाके के हिस्से में आता है। इस ज़िले का हेडक्वार्टर मधुबनी शहर है और ये दरभंगा डिवीज़न के अंतर्गत आता है। यह एक मधुबनी का प्रमुख शहर और जिला कहलाता है। मधुबनी जिला पहले दरभंगा ज़िले का ही हिस्सा हुआ करता था, जो पहले दरभंगा जिला का उत्तरी अनुमंडल में आता था, लेकिन अब मधुबनी को दरभंगा जिला से अलग किया जा चुका है। इस ज़िले का गठन उन्नीस सौ बहत्तर में दरभंगा जिला के बंटवारा के बाद हुआ था। मधुबनी जिला का मुख्य भाषा हिंदी और मैथिली है, जो सुनने में बहुत ही मधुर और सरस है। मधुबनी जिला का नाम दो शब्दों से मिलकर बना है। पहले के जमाने में यहाँ के जंगल में मधु यानी कि शहद अधिक मात्रा में पाए जाते थे, इसलिए इस जगह का नाम मधु और वनी से मिलकर मधुबनी बन गया। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि मधुबनी शब्द मधुर और वाणी से मिलकर बना है। मधुबनी जिला के उत्तर में नेपाल, दक्षिण में दरभंगा, पूरब में सुपौल और पश्चिम में सीतामढ़ी जिला से घिरा हुआ है। पूरे विश्व में मशहूर मिथिला पेंटिंग और मखाना के पैदावार की वजह से पूरे मधुबनी जिला को विश्व भर में जाना जाता है। शुरुआत में यह इलाका रंगोली के कलाकारों द्वारा रहने के बाद यह कला धीरे धीरे मॉडर्न तरीके से कपड़ों में, दीवारों में और कागज़ पर भी उतर आई है। मिथिला की औरतों द्वारा शुरू की गई इस घरेलू चित्रकला को आज पुरुषों ने भी इस कला को अपने अंदर उतार लिया है। नदियों के मैदान में बसा मधुबनी जिला बिहार की राजधानी पटना से महज एक सौ बहत्तर किलोमीटर की दूरी पर है और मुजफ्फरपुर से महज एक सौ दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मधुबनी जिला में पाँच अनुमंडल है, इक्कीस प्रखंड, अठारह पुलिस स्टेशन, दो जेल, तीन सौ निन्यानवे पंचायतें और ग्यारह सौ ग्यारह गाँवों में पूरा मधुबनी जिला बटा हुआ है। मधुबनी जिला में दो लोकसभा क्षेत्र और ग्यारह विधानसभा क्षेत्र है। क्षेत्रफल की बात करें तो इस ज़िले का क्षेत्रफल लगभग तीन हज़ार पाँच सौ एक वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। जिला में रहने वाले परिवारों की कुल संख्या आठ लाख अट्ठानवे हजार पाँच सौ है। आबादी की बात करें तो साल 2011 के जनगणना के अनुसार जिला की कुल आबादी चवालीस लाख अट्ठासी हजार है, जिसमें कि पुरुष की आबादी तेईस लाख उनतीस हजार पाँच सौ और महिला की आबादी आठ लाख अट्ठानवे हजार पाँच सौ है। इस जिले का औसत लिंग अनुपात 925 के करीब है, यानी कि 1000 पुरुष पर 925 स्त्री है। इस जिले में हिंदू धर्म की आबादी छत्तीस लाख पचास हजार है, यानी कि इक्यासी परसेंट, और मुस्लिम धर्म की आबादी आठ लाख बीस हजार है, यानी कि साढ़े अट्ठारह परसेंट के करीब करीब है।
खेती और व्यवसाय की बात करें तो इस ज़िले की मुख्य फ़सलें धान, गेहूँ, मक्का, मखाना इत्यादि है। भारत में मखाना का कुल पैदावार का 80 परसेंट मधुबनी जिला में होता है। मधुबनी के पूरे जिला में 2500 से ज़्यादा छोटा व्यवसाय शामिल हैं, जैसे पेंटिंग व्यवसाय, स्टील व्यवसाय, फर्नीचर व्यवसाय, प्रिंटिंग प्रेस, चूरा मिल, चावल मिल। नदियाँ की बात करें तो इस ज़िले के चारों तरफ़ नदियों का जाल बिछा है, जिस कारण बरसात के दिनों में हर साल लोगों के तबाही का कारण बनती है। मधुबनी जिला में बहुत सारे नदियाँ हैं, जो सभी नदियाँ आपस में मिले हुए हैं। शिक्षा की बात की जाए तो इस ज़िले में प्राथमिक विद्यालय 900 के करीब है, मध्य विद्यालय तीन सौ बयासी, माध्यमिक विद्यालय 119 और डिग्री कॉलेज 27 हैं। आपको बता दें, मधुबनी जिला महाकवि कालिदास, मैथिली कवि विद्यापति और वाचस्पति जैसे विद्वानों की जन्मभूमि रही है। टूरिस्ट स्थलों की बात करें तो यहाँ पर कई ऐसे स्थान हैं जहाँ पर टूरिस्ट घूम सकते हैं। यहाँ के कुछ महत्वपूर्ण स्थान के नाम इस प्रकार है। सौरठ, यह मधुबनी जयनगर रोड पर एक सड़क के किनारे गाँव है और इसमें सोमनाथ महादेव नामक एक मंदिर है। कपिलेश्वर स्थान मधुबनी शहर से 9 किलोमीटर दूर एक गाँव है। यह गाँव अपने शिव मंदिर के लिए मशहूर है, जिसे कपिलेश्वर स्थान भी कहा जाता है। भवानीपुर, यह पांडौल ब्लॉक से पाँच किलोमीटर दूर पर एक बड़ा गाँव है। यह गाँव उगारनाथ के मंदिर और मशहूर कवि विद्यापति के नाम से मशहूर है। उचिथा बेनीपट्टी ब्लॉक के गाँव थुमने नदी के पश्चिमी किनारे पर भगवती मंदिर के लिए जाना जाता है। परसमान नाथ मंदिर शिव को समर्पित एक हिंदू मंदिर है, जो राहुआ संग्राम गाँव की पूर्वोत्तर दिशा में स्थित है, जो मधेपुर ब्लॉक से छह किलोमीटर दूर है। राजनगर मधुबनी ज़िले का एक ऐतिहासिक जगह है। इस महल में एक मशहूर देवी काली का मंदिर है, जिसके बारे में इलाके के लोगों में काफ़ी मान्यता और श्रद्धा है। सड़क रास्ते की बात करें तो मधुबनी जिला बिहार के सभी मुख्य शहरों से सड़क रास्ते द्वारा जुड़ा हुआ है। यहाँ से मौजूदा समय में तीन नेशनल हाईवे और दो राज्य हाईवे गुजरती हैं। मुजफ्फरपुर से फारबिसगंज होते हुए पूर्णिया जाने वाला नेशनल हाईवे संतावन मधुबनी जिला होते हुए जाती है। नेशनल हाईवे संख्या संतावन, नेशनल हाईवे संख्या 104, नेशनल हाईवे संख्या 105, ये सभी हाईवे मधुबनी जिला होकर गुजरती है। रेलवे स्टेशन की बात करें तो Madhubani railway station Delhi Guwahati route पर स्थित समस्तीपुर जंक्शन से एक लाइन मधुबनी होते हुए नेपाल सीमा पर झंझारपुर को जाती है। दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, अमृतसर, गुवाहाटी तथा अन्य महत्वपूर्ण शहरों के लिए यहाँ से सीधी ट्रेनें उपलब्ध हैं। इस स्टेशन पर दो प्लेटफॉर्म और चार ट्रैक है। यह भारतीय रेलवे के ईस्ट सेंट्रल रेलवे क्षेत्र के समस्तीपुर डिवीज़न के अंतर्गत आता है। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें।